इस वीडियो में हम समझेंगे Peri coronitis के बारे में। Peri coronitis क्या होता है, इसके सिम्टम क्या है, ट्रीटमेंट क्या दिया जाता है, ये सारी बात हम इस वीडियो में करेंगे। अगर आपके पीछे दर्द हो रहा है दांतों में और मुंह खोलने में तकलीफ है, ये सब प्रॉब्लम है, तो हो सकता है Peri coronitis के कारण ये हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको समझ में आएगा। और जो डेंटल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी वीडियो हेल्पफुल रहेगा। अच्छे से आप इसको देखिए, समझिए और अपने वर्ड्स में लिख दीजिए। एक क्वेश्चन आपका तैयार हो जाता है Peri coronitis. अच्छा क्वेश्चन है, शॉर्ट नोट तो इस पर बनता ही है। चलिए शुरू करेंगे। चैनल में अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो रेड बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लेंगे नोटिफिकेशंस के लिए। चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं Dr. Harishankar Soni और आप देख रहे हैं Easy Dentistry. तो हम समझ रहे हैं आज Peri coronitis. इसका मतलब पहले हम समझ लेते हैं। Peri मतलब सराउंडिंग्स, पहले भी मैंने बताई हुई है। Peri जहाँ पे लगते हैं मतलब हम सराउंडिंग्स की बात कर रहे हैं, किसी चीज़ के चारों तरफ की हम बात कर रहे हैं। तो Peri coronitis, कोरोनल पोर्शन जो है उसके ऊपर जो गम टिश्यू है उसका इन्फ्लामेशन होता है, उसको हम बोलते हैं। और आइटिस आपको पता ही होगा, काफ़ी वीडियो में बता दिया है। यहाँ इन्फ्लामेशन की बात होती है, वहाँ पे आइटिस लगता है। Peri coronitis सराउंडिंग्स पे, टूथ के सराउंडिंग्स पे जो ऊपर गम्स हैं, टिश्यूज़ हैं, उनका इन्फ्लामेशन अगर है तो उसको हम बोलते हैं Peri coronitis. जनरली कहाँ पर आपको देखने मिलेगा? जो बैक टूथ होता है, विजडम टूथ होता है, वहाँ पर अकल दाढ़ जो होती है उसके ऊपर ये होता है। और किन कंडीशन में हो सकता है? या तो अनइरप्टेड विजडम टूथ है, मतलब कि दांत निकला नहीं है, बोन के अंदर ही है, या पार्शियली इरप्टेड है, अगर आधा निकल गया है दांत और उसके ऊपर भी आ जाता है, आधा दांत निकल गया हुआ है और उसके ऊपर टिश्यू है, गम टिश्यू है, वहाँ पर इन्फ्लामेशन हो रहा है, तो भी Peri coronitis हो सकता है। तो जनरली विजडम टूथ अकल दाढ़ में होता है, आगे वाले टूथ में भी हो सकता है, उसके एक आगे वाले टूथ में जो सेकंड मोलार होता है, लेकिन जनरली आपको विजडम टूथ में देखने को मिलेगा। होता क्या है इसमें, एक पॉकेट बन जाता है, जैसे मैंने आपको बताया टिश्यू का पॉकेट बन जाता है, टूथ को कवर किया होता है, ये हमारा टूथ है, हमारे टूथ को कवर किया होता है, जो गम टिश्यू है, मसूड़ा है, ऐसा कवर किया होता है। और कई बार जो ऊपर वाला दांत है, नीचे जैसे हुआ है, ऊपर वाला दांत है वो इसको टच कर रहा होता है, मसूड़े को काट रहा होता है, इससे भी इरिटेशन होता है और पेन यहाँ पर बनने लगता है, इसमें एक वूंड जैसा बनने लगता है, घाव जैसे बनने लगता है। और ये देखिए, जैसा हमने समझा ये टूथ है, ऊपर से गम टिश्यू है, यहाँ पर एक पॉकेट जैसा बन जाता है, यहाँ पर एक जगह बन जाती है और यहाँ पर फूड डेब्रीज जाती है, अच्छे से क्लीनिंग नहीं हो पाती है और इन्फ्लामेशन होता है, पस बनना यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है। ये है Peri coronitis. जनरली बीस से तीस साल की एज में ये देखने को मिलता है, क्योंकि सत्रह से इक्कीस की एज होती है विजडम टूथ की, और last wisdom tooth, lower wisdom tooth में ही ये देखने को मिलता है ज़्यादातर केसेस में, इसलिए बीस से तीस साल की एज में ये देखने को मिलेगा। क्या होता है और Bad breathe, जो पस डिस्चार्ज की हमने बात की, पस डिस्चार्ज अगर हो रहा है, पस फॉर्मेशन होने लगा है तो उसके कारण मुंह से बदबू भी आती है। ये सारी इसमें प्रॉब्लम है। अभी सिम्टम हम देखते हैं तो और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। तो सिम्टम की बात करें, लक्षण की बात करें तो क्या हो सकते हैं। जब Peri coronitis आपको होगा तो सीवियर पेन होता है बैक साइड में, पीछे की तरफ आपको सीवियर पेन होगा। अगर ये ज़्यादा है तो नेक के साइड में भी आपको पेन हो सकता है, ऊपर की तरफ ईयर के साइड में भी पेन होता है। इसके बाद आपको निगलने में तकलीफ़ होगी, जब भी आप कुछ खाते हैं तो दर्द होता है। और बात करें अगर हम तो चबाते हुए भी आपको प्रॉब्लम होगा। जैसे मैंने आपको बताया ऊपर नीचे के दांत टकराते हैं तो वो गम टिश्यू को इरिटेट करता है, तो चबाते समय भी आपको इसमें पेन होता है। और क्या होगा, स्वेलिंग ऑफ गम्स होगा ही, मसूड़े सूज जाएंगे, ब्लीडिंग हो सकती है, पस डिस्चार्ज आपको वहाँ से दिख सकता है, पस निकलते हुए दिख सकता है, और वो जो एरिया है आपको रेड दिखेगा, डार्क रेड भी ये दिखता है। ये सब चीज़ों से आप समझ सकते हैं कि Peri coronitis है। टूथ कवर दिखेगा। अगर आप सेल्फ डायग्नोसिस भी करना चाहते हैं, आपको दर्द है तो मिरर में आप देखेंगे तो टूथ आपको ऐसा कवर दिखेगा, हो सकता है थोड़ा सा पार्ट दिख रहा हो टूथ का, और या फिर अगर अंदर है, बोन के अंदर है, जैसे मैंने आपको बताया पूरा अंदर है, इरप्टेड नहीं है, तो वहाँ पे स्वेलिंग आपको दिखेगी। टूथ ऊपर आ रहा होता है और ऊपर ऐसा इन्फ्लेमेशन हो जाता है तो स्वेलिंग दिखेगी, रेड स्वेलिंग आपको अलग से ही समझ में आ जाएगी खुद से भी अगर आप मिरर में देखते हैं तो। और क्या होता है, पेन के कारण जॉ लॉक होने का प्रॉब्लम होता है, मुंह आप पूरा नहीं खोल पाते, पूरा मुंह खोलने में आपको दिक्कत होती है। तो ये Peri coronitis और उसके सिम्टम हमने देख लिए। अब ट्रीटमेंट की बात करते हैं। तो ट्रीटमेंट में मेडिकेशन है, सबसे पहले मेडिकेशन आपको दिया जाता है, जो पेन रिलीविंग मेडिसिन है वो आपको दी जाती है, एनाल्जेसिक्स पेन किलर्स जिनको बोलते हैं वो दिया जाता है। इसके बाद अगर इसे ठीक नहीं होता है तो सर्जिकल ट्रीटमेंट होता है। सर्जिकल ट्रीटमेंट में ओपरक्यूलेक्टोमी, इसका ऊपर जो गम टिश्यू है जो हमने बात की ऐसा है, इसको सर्जिकली रिमूव कर दिया जाता है, टूथ को फ्री कर दिया जाता है। और कुछ समय आपको केयर रखनी होती है, कुछ दिन मेडिकेशन भी साथ में आपका चलेगा और ठीक हो जाते हैं। अब ऑपरक्यूलेक्टोमी से काफ़ी लोगों को डर होता है, जैसे उनको बताया जाता है कि जो आपके ऊपर मसूड़ा है, गम्स है, वो प्रॉब्लम कर रहा है, उसको काट के निकालना है, तो काफ़ी डर जाते हैं पेशेंट की काट के निकालना है। बहुत कोई बड़ी सर्जरी नहीं है, माइनर सर्जिकल प्रोसीजर है। आपको एनेस्थाइज किया जाता है, सुन किया जाता है, और जो ब्लेड से या फिर लेज़र से जो भी डॉक्टर के पास अवेलेबल है जिससे भी वो परफॉर्म करते हैं उससे टिश्यू को निकाल दिया जाता है। सूचर की भी जनरली ज़रूरत नहीं पड़ती, टाके देने की भी जनरली इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अगर ज़रूरत है तो ऑपरक्यूलेक्टोमी आप करा सकते हैं। थोड़ा बहुत है तो वैसे ही आपको मेडिकेशन दिया जाएगा, उससे ही आप ठीक हो जाएंगे। और होम केयर भी आप रख सकते हैं, थोड़ा सा जो सॉफ्ट फूड है वो खाइए, और जो साल्ट वाटर है उससे आप गुनगुने गर्म पानी से आप कुल्ले करिए, थोड़ा सा केयर रखिए, साफ़ रखिए, तो भी धीरे धीरे ठीक हो जाता है। स्वेलिंग आ सकती है कई बार, अगर स्वेलिंग है तो जो बाम है, विक्स है, ऐसी जो प्रोडक्ट्स आते हैं, या फिर गर्म चीज़ आपको नहीं लगानी होती, गर्म चीज़ें आपको नहीं लगानी है इसमें, ये ध्यान रखेंगे। तो ये था Peri coronitis. अगर ऐसे कोई सिम्टम है आपको तो आप चेकअप कराइए, ट्रीटमेंट आपको इसके लिए लेना है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर अच्छा लगा है वीडियो तो आपको क्या करना है, लाइक कर देना है और शेयर ज़रूर कर दिया करें, जिसे भी ज़रूरत है उनके साथ शेयर कर दें। और कमेंट सेक्शन में आकर बताएं किन टॉपिक पर और वीडियोस देखना चाहते हैं, किन के बारे में और समझना चाहते हैं, वो आप लिख सकते हैं। चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.